Hello friends, good morning to all and today we will study the remaining and the final part of models दोस्तो इससे पहले हम models की कुछ classes ले चुके हैं, two classes उसमें हमने पड़ा था can, could, may, might, should, must or to and use to and would और today आज हमारे जो topic है वो है dare and need dare and need एक बहुत important topic है और इसे बहुत केरफुल ही आपको समझ रहा हूँ क्योंकि dare and need को इस्तेमाल करें जाता है वो main work or helping work दोनो रूप में केर जाता है तो दोनों रूप में जब इसका इस्तेमाल के जाता है यह different तरीकी से इस्तेमाल की जाती है English grammar में, सबसे पहला हम देखते हैं कि need or dare का इस्तेमाल जो है वो main work की रूप में और साथ में modal axillary verb के रूप में इसका इस्तमाल के रहता है साथ में हम देखते है need और dare अगर need और dare को main verb के रूप में आप इस्तमाल करते हैं तो आपको need to और dare to लिखना आनिवारी होता है इसके बाद यदि need के और dare को आप helping verb के रूप में इस्तमाल करते हैं जैसे हम पहला sentences check करते हैं need to and dare to तो need and dare to को इस्तमाल हम कैसे करेंगे यहाँ पर हम इसे main verb के रूप में इस्तमाल करते हैं तो देखते हैं कैसे use होगा You need to work hard तुम्हें कठें प्रिश्ण हम करने के आफशक्ता है तो you need to work hard I need to help her मुझे उसकी सहायता करने के आफशक्ता है So, दोनो sentences में हमने आपे need को as a main verb use किया है तो यह अपने साथ तो वैसा हम इसे finite verb के रूप में भी use करना कह सकते हैं तो दोनों अपने साथ क्या ले रही है 2 plus 2 Next sentence होगा need or dare यदि आप इस helping verb के रूप में इस्तमाल करते हैं तो यह need or dare to नहीं लेंगे I do not need to work hard देखो इस sentence में देखते हैं I do not need to work hard मुझे कठिन परिश्यम करने के अवशक्ता नहीं है तो इस sentence में हम देखते हैं कि helping verb do के रिश्तमाल के जा रहा है तो need यहाँ पर भी main verb है तो यह अपने साथ to लेगी लेकिन अगर हम need को helping verb के रोप में यूज़ करेंगे तो यह to लेना बंद कर देगी जैसे I need not work hard मुझे कठिन परिश्यम करने के अवशक्ता नहीं है तो दोनों के menu में कोई chain नहीं है लेकिन यहाँ हमने need को main verb के रोप में यूज़ किया है तो यह to लेगा लेकिन यहाँ पर हमने need को modal axillary verb की रोप में इस्तेमाल किया है तो यह अपने साथ to नहीं लेगा let's study dare dare का इस्तेमाल कैसे करते हैं same need के लिए अगर हम dare का इस्तेमाल main verb की रोप में करेंगे तो यह अपने साथ to लेगा तो सबसे पले मैं एक sentence सिकता हूँ जिसमें dare जो है वो main verb के रोप में इस्तेमाल होगा जैसे I dare to go out in dark मुझमें अंदेरे में बहाँ जाने का साहस है तो हमने क्या किया यहाँ पर dare main verb के रोप में इस्तेमाल किया तो यह अपने साथ to लेगा दूसरा He dares to go out in dark उसमें अंदेरे में बहाँ जाने का साहस है तो एक बात ध्यान देंगे कि dare का इस्तेमाल जब आप main verb की रोप में इस्तेमाल करते हैं तो यह subject के coding verb में S या Yes लेगा लेकिन जब आप इससे modal axolaari verb की रूप में इस्तेमाल करते हैं तो sentence का या तो negative होना और फिर sentence का intricate होना अन्यवारिये है sentence negative और integrated होगा तभी से helping verb की रूप में इस्तेमाल किया जाएगा otherwise main verb में ना तो need और ना ही dear कभी भी helping verb की रूप में इस्तमाल नहीं किया जा सकते need और dare दोनों ही main verb की रूप में इस्तमाल किया जाते यह दिया आपका sentence positive या affirmative है तो इन दोनों को need और dare को negative या integrative sentence में ही modal axially verb की रूप में define किया जा सकता है जैसे c does not dare to abuse her rivals उसमें अपने प्रतिद्यूंद्यों को गाली देने का साहस नहीं है तो इस sentence में भी हमने helping verb does or not does का स्तमाल किया यह जो dare है वो अपने साथ तू लेगा लेकिन अगर हम इसी sentence में dare को helping verb के रूप में इस्तमाल करेंगे तो यह जो to लेना है वो बंद कर देगा जैसे c dare c dare snot abuse her rivals तो sentence में एक mistake है क्योंकि जब आप dare को या फिड need को model axillary verb के रूप में इस्तमाल करते हैं तो वे s yes नहीं ले सकते हैं इस sentence में आपको s का इस्तमाल नहीं करना c dare not उसमें साहस नहीं है abuse her rivals अपने परती दूंद्यों को गाली देने का तो इस बात को हम ऐसे लिख सकते हैं कि dare or need verb में as या yes नहीं ले सकती if they are used as model axillary verb तो यदि need or dare को model axillary verb के रूप में यानि कि helping verb के रूप पे इस्तमाल के जाता हैं तो आप need and dare के साथ s yes का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं next topic has to have to and have to तो दोस्तो has to or have to का इस्तमाल कहां के जाता हैं बहुत सारे काम आपको present में मजबूरी में करने बढ़ते हैं आप वो करना नहीं चाहता है लेकिन आपको वो as a cumulsion करने होते हैं तो उसके लिए आपको has to या have to का इस्तमाल करना होता है लेकिन ऐसी कुछ काम आपको pass में मजबूरी में करने होते थे तो उसके लिए आपको have to का इस्तमाल करना होता था तो present में अगर कंपलसर है तो has2 या have2 प्लस वाप की first form और अगर past में कोई कंपलसर जाने के मजबूरी रही थी उसके लिए आपको have2 प्लस वाप की first form इस्तेमाल करनी होती है जैसे अगर present की मजबूरी में देखें तो हम लिख सकते हैं I have to get up early in the morning मुझे सुबह जल्दी उठना पड़ता है तो I have to get up early in the morning यह पर कंपलसर दर सारा है मजबूरी को see has to cook food उसे खाना बनाना पड़ता है तो यह present कंपलसर होगी और जैसे past कंपलसर है आप क्या इस्तमाल करते हैं had to इस्तमाल किया रहता है तो कैसे लिखेंगे हम जैसे I had to go to school by bus मुझे school बस से जाना पड़ता था तो यहां पर past की कंपलसर दर सारा है कि मुझे school बस से जाना पड़ता था जैसे आप अपना होमवर्क रात में पूरा करना पड़ता था तो यह आप past कंपलसर दर सारे हैं तो पास की कंपलसर दर साने के लिए आप present में has to and have to plus work की first form और past में had to plus work की first form में इसके बाद जो हमारा next topic start होता है वो है is mr2 तो is mr2 को भी अच्छे से समझ लेते हैं तो दोस्तो हमारा जो next topic है वो है s2, m2, r2 present planning के लिए आप इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद past planning के लिए इस्तेमाल के जाता है जो काम आपको करना है जैसे मैं सुभा जल्दी उठता हूँ ये मेरी habit हो गए लेकिन ये planning नहीं है लेकिन अगर आप कहेंगे मुझे सुभा जल्दी उठना है ये आपकी planning हो गए जैसे अब मुझे खाना खाना है ये आपकी planning हो गए या मुझे कल सुभा जल्दी मुंबई के लिए रवाना होना है यह आपकी planning हो गई जैसे आज रात मुझे जल्दी सोना है यह आपकी plan होगी कि मैं जल्दी सोता हूं यह आपकी habit होगे तो हम habit की बात करें हैं बात करें हम present planning की जो आपकी present की planning होती है उसके लिए आप is to m2 and r2 इस्तेमाल करते हैं लेकिन जो हमारी पास की planning थी उसके लिए अपने वास्टो वर्टो इस्तेमाल करता है तो देखते हैं जैसा मैं लिखा है is to m2 and r2 is used for present planning और वास्टो वर्टो इस्तेमाल करते हैं तो बात करते हैं present planning के लिए जैसे I am to complete my homework मुझे अपना homework पूरा करना है तो I am to complete my homework c is to deposit proceeds in the bank proceeds होता है लाप के लिए इस्तेमाल के जाता है उसी जो अपना धन है यह जो profit है वो कहां जमा करना है बैंक में जमा करना है वो अपनी planning दर्साद के अगर इसी तरह पास की planning के दर्साद जैसे I was to leave for Mumbai लास्ट नाइट तो अब पास planning दर्साद रहे कि कल रात हुझे मुंबई के लिए रवाना होना था और उसे meeting अटेंड करनी थी तो दोस्तों हमने यहां पर काफी topics पढ़े हैं मोडल्स के बारे में can, could, may, might, should, must, or to, has to, have to, use to, would, need, and dare तो इन सभी मोडल्स को मैंने बताया कि मोडल्स का जो इस्तमाल होता है किसी भी speaker के mood को या फिर उसके attitude को दर्साने के लिए मोडल का इस्तमाल करते हैं I hope को आपको मोडल्स अच्छे से समझ में आये होंगे और मैं पहले भी कह चुका हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाले सभी नई topics जो आपके चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो उसी पर आपको available होगी So thank you, bye